तो freshers attention मत लेना interview question की series आपके लिए start कर दी है अभी daily आपके लिए interview questions आएंगे ही आएंगे जो interview question बड़ी से बड़ी company में छोटी से छोटी company में पूछे जाएंगे वो यहाँ आपको practically आपको सिखाए जाएंगे जब आप interviewer को answer दोगे उसे लगेगा कि आप किसी site पे काम करके आए हो क्योंकि उसी तरीके से मैं आपको बताने वाला हूँ देखो सबसे पहला question है कि जो measurement की जाती है CPWD की specification के हिसाब से तो वो कौन सा code यूज किया जाता है IS code 1200 मतलब समझ लो पहला IS code 1200 इतना जादा important है अगर आपको civil engineering का 10% सीखना है तो वो IS code 1200 आपको सिखाएगा क्योंकि measurement करना जो भी deduction रहती है billing में कि आपको plaster की measurement कर रहे हो क्या क्या deduct करना है कैसे मतलब अगर आपको billing करनी है तो आपको 1200 IS code must must आना चाहिए जिसमें जो भी finishing की items रहती है उनके बारे में पूरी detail होती है product की description रहती है क्या क्या चीज़े होती है और अगर आप अलग से वीडियो चाहती हो IS code 1200 पे तो comment करना में एक deduction की वीडियो ले आऊँगा कि कैसे plaster में deduction की जाती है वहाँ देखो IS code 1200 कोई एक code नहीं है बहुत छोटा code नहीं है 28 28 पार्ट है इसके separate हर एक पार्ट में अलग चीज़ है और 28 के 28 पार्ट आपको पढ़ने चाहिए तभी आप जो भी deductions जा measurement कीसे करनी है वो समझ पाऊगे अगला question है जब truck side पर आता है कौन सा truck side पर आता है TM TM क्या हो गया transit mixture जो transit mixture रहता है जिसमें concrete बरके batching plant से concrete बरके हम side पर लाते हैं और उससे concrete किया जाता है ठीक है तो एक basic question भी पूछा जाता है interview में अगर experience होंगे जो TM होता है कितना concrete आता है जिसमें तो आपको बताना है 607 MQ उसमें concrete आ जाता है question यह है कि जब side पर TM आता है एक engineer side engineer की duty वहां होती है quality engineer की duty होती है तो दोनों की क्या duty रहेगी सबसे पहले TM side पर पहुंचा तो आपको क्या देखना है उसका time देखना है कब वो TM वहां से चला था यहां पहुंचा क्यूंकि उसका initial setting time 30 minute में शुरू होने वाल है तो जितने जल्दी concrete डाल दोगे उतना अच्छा है उसकी उतनी strength भी बने रहेगी और अच्छे से रहता है तो सबसे पहली चीज revolution counter उसका देखना होता है कहीं TM जादा तेज तो नहीं गूम रहा क्यूंकि जादा तेज गूमेगा तो concrete खराब होता है तो उसका revolution counter चेक करना है फिर दूसरा जो ticket उसके साथ हाई होती है उसमें पूरी slip होती है RMC plant जो रहते हैं वो ticket साथ में बेजते हैं वाल लिखा होता है कि इसका slump इतना था जब हमने यहां से concrete बेजा इतना time था batch number सब चीजे note करके रखनी होती है क्योंकि यह record चाहिए होता है और बाद में काम भी आता है ठीक है यह चीज देखनी है उसका slump लेने आपने जब concrete side के आया है पहला काम concrete में से TM में से concrete निकालो उसका slump लो और check करो कि proper slump है workable concrete है की नहीं फिर उसका temperature चेक करो 32 degree Celsius तक concrete का temperature उसमें है तो अच्छा है अगर जादा आ रहा है तो दिक्कत क्या है वो concrete काफी time से उसमें पड़ा हुआ है उसका hydration process स्टार्ट हो गया उसकी strength decrease हो रही है जितना time होता जाएगा उतनी strength उसकी decrease होती जाएगी initial setting time कितना होता है concrete का cement का वो होता है 30 minute और final setting time 10 hour 600 minute ठीक है फिर आपको क्या करना है जो भी quality engineer या lab assistant है site पे होना चाहिए उसने अपने जो sample लेने होते हैं किसके लिए cube test के लिए तो उसको अपने sample लेने ने बले वो cube बर रहा है जहां slender बर रहा है तो उसी साफ से उसको sample लेने ने है तो यह basic काम रहता है जब site पे TM आता है तो वो इतना खराब नहीं होता है concrete 40 minute बाल अगर उसमें तराई करोगे curing करोगे तो उसमें crack नहीं आते हैं उसमें फटने के chances कम हो जाते हैं किसके concrete के next question है जो shoot use की जाती है शूट सबको पता है concrete हम 1.5 meter से जादा दूरसे एक दम से नीचे तो फैंग नहीं सकते vertically तो आपको shoot use करनी पड़ती है लंबा जो pipe होगी जहां कुछ भी process होगा कि concrete हमें वहां से नीचे पंचाना यहां concrete करना है तो एक दम से नीचे फैंग होगे segregate हो जाएगा material, aggregate अलग हो जाएगा, cement अलग, पानी अलग तो वो हमें होने नहीं देना है ना bleeding होने देनी है तो हमें क्या करना होता है shoot use करते है तो shoot की slope होती है यह एक side engineer को बता होगा जब एक L&T के interview में बैठे होगा था एक बच्चा तो उसे question पुछा गया था कि कितनी slope मतलब 2 meter slope टेड़ी होनी चाहिए, मतलब लगा लो 1 ratio 2 समझ रहे हो जिसको नहीं समझ आ रहा है, comment करना 1 ratio 2 समझा दूँगा, समझ लो 1 हमारा है कि vertically हमें खड़ी करनी है shoot, मतलब distance हमारा vertically 1 meter होना चाहिए और shoot जो टेड़ी होनी चाहिए, उसका नीचे का जो distance होना चाहिए, व पूछा जाता है, जो भी batching plant होते है, इस missionary, central batching plant, उसमें जब mixing time कितना रखना चाहिए, 50 से 90 सेकेंड, कितना note करके रख लो अपनी diary पे, 50 से 90 सेकेंड अगर उसकी mixing करनी हो, तो अच्छा है, उससे जादा नहीं करनी चाहिए, वो भी खराब है, उससे कम नहीं करनी चाहिए वो भी खराता हो, 50 to 90 सेकेंड पगड़ रखो, आपको इतनी करनी ही करनी होती है, और speed कितनी होती है, उस mixer की जब उसमें concrete हो रहा है, देखो, जल्दी जल्दी करोंगे, तो खराब हो जाएगा, तो आपको 2 से 6, मतलब एक मिनिट में, आपको 2 से 6 revolution उसके होने चाहिए, आर तो ये चीज भी आपको द्यान रखनी ही, और mixing speed कितनी होती ही, उस mixer की ये भी द्यान रखना, 6 से 18 rpm, 6 से 18 rpm ही रखना उससे जाधा रखोगे, तो मैंने जैसे कहा, aggregate अलग, वो सब चीज़े अलग, तो 6 से 18 rpm उसकी mixing speed होनी चाहिए, उस mixer, तो अभी कोई आपको पूछे, concrete fatigue क फिर डाल रहे हैं, तो वो concrete weak हो जाता है, तो वो जो होता है, उसे concrete fatigue बोलती है, मतलब पहले उस पे अगर concrete की capacity है, 100 kN की, तो उस पे 30 kN डाल रहे हैं, फिर 60 डाल रहे हैं, फिर 50 डाल रहे हैं, फिर 70, 80, 90, तो वो concrete fatigue हो जाता है, और creep क्या होई, इसी में से question निगलता है, अ देखो एक load है लगा लो 100 kN जैसे slab उठा सकती है तो उस पे 80 kN का load या 90 kN का load रख दिया पढ़ा रहा पढ़ा रहा पढ़ा रहा और थोड़ी टाइम बाद वो उसमें creep मतलब उसमें bend आ जाएगा थोड़ा सा deflection आ जाएगी उससे चीज को क्या बोलते हैं creep जो deformation होती है sustained load से उसे हम creep बोलते हैं अगर कोई बात आपको कोई experience engineer से ऐसे tricky question पूछे जाते हैं आपसे कोई पूछे कि जो सामने concrete है चलो तो कैसे आपको पता चलेगा कि concrete ने अपने initial setting time उसका gain कर लिए मनला initial set हो गया वो कोई दिक्कत उसमें नहीं आएगी अगर हम उस पर चलेंगे ठीक है ये question पूछे जाते हैं क्योंगि जैसे हमने कहा 40 मिनट बाद curing पाणी मारना उसको start तो आपको कैसे पाणी छपेगा तो होता है initial set हमें कैसे पाणी छपेगा पहले देखने से idea लग जाएगा जो उस पे surface बे जो पाणी होता है मतलब brighten पाणी आपको पाणी दिख जाएगा अगर उसमें पाणी नहीं दिख रहा है तो समझ लो उसका initial setting time हो गया बागी आप 30-40 मिनट बाद आपको बता देने कि इसका initial set हो गया क्योंगि उसका 30-40 मिनट में हो नहीं था तो 40 मिनट बाद आप कुछ भी काम उस पे कर सकते हो कुछ भी काम मतलब उस पे सिर्फ curing के ल आपका ट्रेफिंग में फस गया जहां पहला टीम लगा वो खाली नहीं हो था शट्रिंग खुल गई आपका टीम खड़ा रहा तो उससे क्या होगा तीन-चार चीज़े होती है एक तो concrete over mixed हो चुका होता है जब concrete over mixed हो गया है तो वो खराब concrete अच्छा concrete नहीं रहा है वो क्य क्या है अगर टीम को बंद कर दिया तो वो अंदर टीम के अंदर ही सेट हो जाएगा अगर चलाना तो उसके revolution चलते रहेंगे तो वह क्या हो रहा है मिक्स हो खराब है और अगर वह होट हो गया मतलब उसका hydration process start हो गया अगर होट हो गया तो उसकी strength decrease होने लग पड़ती है क्योंकि portland cement हम यूज करते हैं आपको पता होना चाहिए इंजीनियर सिविल इंजीनियर साइट इंजीनियर किस ने बनाया जो सब एस्पडिन प्रटेंड़ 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 सीमें 1824 में वह इंवेंट हुआ था और अगर कोई आपसे यह question पुछा जाता है बह हमने देख रहे हो इस पर वीडियो चाहिए को मेंट करना नीडल होती है मेला पेस्टी बनाई जाती है सीमेंट की उस पर नीडल डाली जाती है उससे पूरा टेस्ट अगर समझना होगा मैं समझा दूंगा कोई दिक्कत उसमें नहीं है question पूछा जा रहा होता है इसी में question निकल आते हैं कि अगर dry density soil की check करनी हो तो कौन सा test किया जाता है कौन सा equipment यूज़ किया जाता है core cutter किया जाता है और CVE analysis करनी हो तो vibrator यूज़ किया जाता है और अगर tension bending यूज़ चेक करनी हो तो UTM जो रहती है machine उसको यूज़ किया जाता है और अगर आपको wicked apparatus का पूछर आपने बहुल दिया कि wicked apparatus यूज़ किया जाता है setting time सीमेंड की check करने के लिए तो उसी में question आ जाता है कि जो needle यूज की जाती है उसको कितना penetrate किया जाता है देखो इसका जो अगर मैं बात करूं आगर हो wicked apparatus आपको समझना भी होगा IS code 4031 पढ़ना part 4 उसमें यह पूरा बताया है तो code कहता है 33-35 mm जो penetration होता है वो ideal होता है इतना करना होता है यह बहुत important question है RCC structure जो रहते है उसका tension zone कहा होता है आ और यो tension zone होता है वो क्या होता है नीचे होता है किसके neutral axis से और उपर क्या होता है compression zone होता है लेकिन जब cantilever की बारी आती है यह simply supported अगर हमारी slab नपर यह को पता हनी चाहिए PSC क्या है Pre-Stress Concrete जो रहता है वो कौन सा structure है जिसमें ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ती Pre-Stress Concrete की तो वो होता है Arch Arch में इतनी ज़्यादा PSC की जरूरत नहीं पड़ती क्योंकि देखो उसको ना compression में जाने ना loading में जाने वो वैसी की वैसी पड़ी रहेगी लेकिन जो heavy load structure होते हैं लगा लो bridge होगे जहां कुछ structure होगे जिसमें load काफी ज़्यादा हाने वाला है तो compression भी होगा सब कुछ होगा तो वहाँ पे Pre-Stress Concrete यूज़ किया जाता है कि वो रोका रहे है ठीक है यह चीज़ भी ध्यान रखना और अगर हम बात करें जो beam tension capacity कहाँ जादा होती है in which beam tension capacity of steel is greater than combined compression capacity of steel and concrete कोंट सा होता है वो over reinforced beam उसमें higher tension capacity होती है लेकिन एक दिक्कत होती है उसकी वो जब fail होता है कोई warning नहीं देता है over जो जो हमारा over reinforced beam होता है वो कभी warning देगा एक दम से fail हो जाएगा तो आपको कभी भी over reinforced beam नहीं देना होता है यह चीज़ है तो यह basic question थे आज मैं बस करता हूँ क्योंकि आप भी देखो 8 से 10 मिनट की वीडियो लोग देखते हैं आप भी देखते हैं मैं डेली पार्ट आपके लिए लाता रहूंगा अब बस आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और दोस्तों का शार्ट शेर करना है कि ऐसी practical knowledge आपको मिलती रही और यह चीज़े यह जो interview question में बता रहा हूँ यह हमारी website पर पढ़े हूँ है फ्री में देखो रोई पढ़ो मतलब हजारों interview question है अगर preparation करने जा रहे हो तो civil side visit की जो website है फ्री में यूज़ करो IS code सब कुछ है जाओ description में उसका link है